दोस्तों पहले आप प्रूफ देख लीजिए। जैसे ही मैं अपने whatsapp को ओपन करता हूँ, ओपन करने के बाद यहाँ पर मैं अपने प्रोफाइल पर जाऊंगा। जाने के बाद आप देख सकते हो एक चीज़ यहाँ पर नेम हाइड है और about भी हाइड है, दोनों पर कुछ भी लिखा नहीं है, दोनों चीज़ ब्लैंक है। और ये कैसे करना है आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी बताऊंगा। हाई फ्रेंड, स्वागत है आपको हमारे और एक न्यू वीडियो पर। दोस्तों अगर आप नॉर्मली ये काम अपने whatsapp पर करने जाएंगे तो वहां पर आप कर नहीं पाएंगे, क्योंकि आपको whatsapp के नेम और about में कुछ ना कुछ लिखना पड़ेगा, then उसके बाद सेव होगा। चाहे आप इमोजी लगा सकते हो या फिर एक डॉट भी आपको लगाना पड़ेगा, तो अब जाके आपका about और नेम जो है सेव होगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप ब्लैंक नेम और about रख सकते हो। कंप्लीट जानकारी के लिए आप इस वीडियो को स्किप ना करके एंड तक जरूर वॉच कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और इसी तरह की टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद है तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि इसी रिलेटेड और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलता रहेगा। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट करते हुए इस वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। दोस्तों whatsapp profile name and about hide रखने के लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो भी मैं ट्रिक बताऊंगा वो ध्यान से देखिए और उसके बाद आप अगर अपने फोन पर अप्लाई करेंगे तो अब जाके आप आसानी से ये काम कर पाएंगे। तो प्लीज आपको रिक्वेस्ट करता हूं आप वीडियो को स्किप ना करके एंड तक जरूर वॉच कीजिए। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पर आना है। आने के बाद अपने फोन के क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर गूगल सर्च पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है एम्प्टी कैरेक्टर, ठीक है। जैसे ही आप एम्प्टी कैरेक्टर लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। तो आपको सबसे पहले वाले वेबसाइट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। तो आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आपको एक डेमो शो हो जाएगा और नीचे की तरफ जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपको बोलेगा मेथड टू कॉपी मैनुअली, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इस बॉक्स पे आपको ऐसे टैप करना है। टैप करने के बाद ऐसे प्रेस करना है और यहाँ से आपको सिलेक्ट हो जाएगा। तो कॉपी के ऑप्शन पे टैप कर देना है। टैप करने के बाद थोड़ा सा नीचे आइए। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको टेस्ट it लिख कर देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, उस चीज को पेस्ट करके एक बार टेस्ट कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर टेस्ट किया, कुछ भी लिखा हुआ नहीं आया है। तो सीधा आपको यहाँ से बैक कर देना है। बैक करने के बाद आपने whatsapp को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर थ्री डॉट पे जाके सेटिंग पे जाके अपने प्रोफाइल पर आना है। आने के बाद नेम वाले राइट पे पेंसिल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आपको बोल रहा है एडिट your name, तो आपको ऐसे इसको प्रेस करके पेस्ट कर देना है जो चीज आपने कॉपी किया था और यहाँ पर सेव कर देना है। जैसे ही आप सेव करेंगे तो यहाँ पर सेव हो जाएगा और नीचे की तरफ आपको about का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उसके राइट में आपको पेंसिल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सीधा यहाँ पर टैप कीजिए। टैप करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, ऐसे टैप करना है। टैप करने के बाद फिर से आपको इस चीज को पेस्ट कर देना है। जैसे ही आप पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर सेव कर देंगे तो आप देख सकते हो ये आसानी से सेव हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप अपने whatsapp की नेम और about को हाइड करके रख सकते हो। कोई भी नहीं दिखेगा, आपके कॉन्टेक्ट पे जितने सारे बंदे हैं उनको नहीं दिखेगा आपका whatsapp का about का और नेम का जो नाम है वो कुछ भी नहीं दिखेगा, सब कुछ ब्लैंक रहेगा। अगर आप चाहते हो आपने किसी फ्रेंड के साथ मस्ती करना तो आप ऐसे ही इस तरह से आपको पेस्ट करना है और ब्लैंक मैसेज डाल देना है। वो बंदा कंफ्यूज हो जाएगा कि आपने क्या मैसेज भेजा और क्या नहीं। तो भाई उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस इस तरह के आपको मिलता रहेगा इस चैनल पर। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। Thank you so much for watching this video.